हेलो दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से नई वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है न्यूजीलैंड वर्सेज बांग्लादेश वुमेन्स के बीच में जो ICC T twenty world cup का जो मैच खेले जाने वाला है उसके बारे में फुल डिटेल में एनालाइज करने वाला हूं। हर एक प्लेयर का अपडेट कि कौन से प्लेयर को आपको अपनी ग्रैंड लीग में रखना है, कौन से प्लेयर को स्मॉल लीग में, कौन से प्लेयर को मिनी जीएल में। तो बने रहें वीडियो में, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सिक्स ग्रैंड लीग टीमें प्लस में एक स्मॉल लीग टीम प्रोवाइड करने वाला हूँ, तो आपको कंटिन्यू मैच में प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो आज कौन सी टीम विन करेगी वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट बताएं कि कौन सी टीम आज के मुकाबले में विन करेगी, न्यूजीलैंड या बांग्लादेश। फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। तो आज का जो हमारा मुकाबला खेले जाने वाला है न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश वुमेन्स के बीच में, तो किस प्रकार की अपडेट रहेगी, किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना है, किसको अपनी ड्रीम टीम में पिक करना है, पूरा एनालाइज करके आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। कंटिन्यू मैच को विन कर रहे हैं, अगर आप नहीं जानते तो नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, फटाफट से ज्वाइन करके अपना लॉस रिकवर कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन जरूर करें। Back to back ultra clean sweep के साथ मैच को विन कर रहे हैं। यहाँ पर नॉन कटिंग विन कर रहे हैं back to back ICC T twenty world cup में। अगर आपको नहीं देखा तो जाके telegram channel पे ज़रूर देखें, स्क्रीनशॉट पे स्क्रीनशॉट दिखाए जा रहे हैं। तो फटाफट से telegram channel ज़रूर ज्वाइन करें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो आज का जो हमारा मैच होने वाला है, किस प्रकार की पिच रहेगी, किस किस प्रकार की अपडेट है, तो यहाँ पर पूरा एनालाइज करके आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ पिच की, तो केप टाउन की पिच रहने वाली है। स्पिनर को यहाँ पर थोड़ी मदद मिलेगी, थोड़ी नहीं काफ़ी सारी मदद मिलेगी। पिच है वो थोड़ी सी बैटिंग की है, रन भी बनेंगे। और यहाँ पर जो एवरेज स्कोर रहता है 130 से 150 के करीब यहाँ पर रन बन सकते हैं। तो इस प्रकार की पिच रहेगी। तो यहाँ पर कौन कौन से प्लेयरों को पिक करना है, किसको अपनी ड्रीम टीम में पिक करना है और किसको ड्रॉप करना है, तो यहाँ पर पूरा अपडेट जान लेते हैं। सबसे पहले सिक्स ग्रैंड लीग टीमों की बात कर लेते हैं, क्योंकि ग्रैंड लीग से भी पैसा छापना है और स्मॉल लीग से भी, क्योंकि ग्रैंड लीग से पैसे बनते रहेंगे लेकिन स्मॉल लीग से भी तो बनाने हैं, तभी तो लॉस रिकवर होगा। तो सबसे पहले सिक्स ग्रैंड लीग की बात कर लेते हैं, उसके बाद स्मॉल लीग टीम की बात करेंगे और उसके बाद आप telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ पर नंबर एक की ग्रैंड लीग की बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो मैंने already six grand league team यहाँ पर क्रिएट की हुई है, तो यहाँ पर नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ऊपर आपको एक विकेट कीपर देखने को मिलेगी, तीन यहाँ पर आपको बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा, दो ऑलराउंडर और यहाँ पर आपको पांच स्क्वाड मिलेगी जो बॉलिंग सेक्शन की रहने वाली है। बेस्ट बॉलिंग सेक्शन यहाँ पर मैंने ट्राई किया है। यहाँ पर कैप्टन वॉइस कैप्टनसी, एक है कैप्टनसी और वॉइस कैप्टनसी यहाँ पर आपको जो देखने को मिलेगी एम अख्तर के बीच में, ठीक है। इस प्रकार का मैं कॉम्पिटिशन लगाने वाला हूँ, इस प्रकार का यहाँ पर प्रेडिक्शन लगाया कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में, तो ये टीम मुझे बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ देखने वाली है। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश की नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम हमारी हो चुकी है, तो एक जीएल टीम हमारी हो चुकी है। अब हम बात करेंगे नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन।
तो यहाँ पर नंबर दो की ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन जो आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर तीन स्क्वाड जो मैंने ट्राई किए हैं न्यूजीलैंड के, यहाँ पर दोनों कैप्टन वॉइस कैप्टनसी बेस्ट यहाँ पर प्लेयर मैंने कैप्टन वॉइस कैप्टनसी ट्राई किए हैं। तीन बॉलिंग सेक्शन आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आपको चार जो देखने को मिलेंगे बैटिंग सेक्शन, एक विकेट कीपर आपको देखने को मिलेगा। तो ये कॉम्बिनेशन नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम का रहने वाला है। बैक टू बैक आपको six grand league team provide करूँगा, फटाफट से आप स्क्रीन ले सकते हैं, क्योंकि उसके बाद आप जब भी लाइनअप आएगा उसके बाद आप टीम एडिट कर लेना। तो नंबर दो की ग्रैंड लीग फाइनल हमारी हो चुकी है, तो दो जीएल टीम हमारी हो चुकी है यहाँ से। तो अब हम बात करते हैं नंबर तीन की ग्रैंड लीग की। तो यहाँ पर नंबर तीन की ग्रैंड लीग में मैं जो कैप्टन रखने वाला हूँ, यहाँ पर एस बीट्स को यहाँ पर रखने वाला हूँ। पिछले मुकाबले में फ्लॉप रही थी, लेकिन शायद इस मैच में परफॉर्मेंस कर सकती है। अगर आप कंटिन्यू ग्रैंड लीग टीम खेल रहे हैं तो आप जब सबसे ज़्यादा कैप्टन वो इस कैप्टनसी ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन में रखा रखा करो, क्योंकि अगर एक मैच में अगर आपका लॉस हुआ है तो सेकेंड मैच में आप रिकवरी कर लोगे हंड्रेड परसेंट। तो ये मेरी एक विकेट कीपर, दो बैटिंग ऑर्डर और चार यहाँ पर ऑलराउंडर, चार बॉलिंग सेक्शन। ये थोड़ी सी रिस्की टीम लग रही है मुझे, लेकिन रिस्क है तो रिस्क है, आपको पता है रिस्क से ही हमारी ग्रैंड लीग टीम फायर करती है। तो नंबर तीन की फाइनली ग्रैंड लीग टीम हो चुकी है। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें कंटिन्यू अपडेट के लिए। फाइनल टीम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जो telegram channel का लिंक दिया हुआ है उस पर डाल दी जाएगी, तो फटाफट से telegram channel ज़रूर ज्वाइन करें। तो फाइनल नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम हमारी हो चुकी है। अब हम बात करते हैं नंबर चार की ग्रैंड लीग की। तो यहाँ पर नंबर चार की ग्रैंड लीग में मैं जो कैप्टन एम एक्टर के साथ जाने वाला हूँ, वो इस कैप्टन यहाँ पर डिवाइन के साथ यहाँ पर जाने वाला हूँ। चार यहाँ पर आपको ऑलराउंडर देखने को मिलेंगे, क्योंकि हर एक वुमेंस मैच में ऑलराउंडर का सबसे बड़ा रोल रहता है, सबसे ज़्यादा पॉइंट ऑलराउंडर को ही ऑलराउंडर ही निकाल के ला रहे हैं। तो यहाँ पर मैं उसी प्रकार का कॉम्बिनेशन लगा रहा हूँ I C C T twenty world cup के अगेंस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ऊपर आपको बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेंगे, एक यहाँ पर आपको विकेट कीपर देखने को मिलेगी, यहाँ पर तीन जो स्कोर आपको देखने को मिलेगी वो आपको बॉलिंग सेक्शन को देखने को मिलेगी। तो ये मेरी फाइनल नंबर चार की ग्रैंड लीग टीम हो चुकी है। फाइनली हमारी चार जीएल टीम हो चुकी है। अब हम बात करते हैं नंबर पाँच की ग्रैंड लीग की। तो नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम में जो मैं कॉम्बिनेशन लगाने वाला हूँ, ये यहाँ पर आपको अलग ही लेवल का कॉम्पिटिशन आपको देखने को मिलेगा। तीन यहाँ पर आपको विकेट कीपर, दो यहाँ पर आपको बैटिंग ऑर्डर, तीन आपको यहाँ पर ऑलराउंडर, तीन यहाँ पर आपको बॉलर्स देखने को मिलेगी। ये मुझे फुल रिस्की टीम लग रही है। एक टीम आपको पता है मेरी रिस्क आती है, हर टीम जितनी भी छः ग्रैंड लीग टीमें होती है उसमें एक टीम रिस्की होती है, उसके बाद पांच ग्रैंड लीग टीम हर एक कॉम्पिटिशन में आपको अच्छा खासा पॉइंट स्कोर करके दे सकती है। तो ये मेरी फाइनली नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है, जो थोड़ी सी रिस्की है, लेकिन ख़राब नहीं है, अच्छी टीम है। पाँच नंबर की ग्रैंड लीग टीम हमारी हो चुकी है। अब हम बात करते हैं फाइनली नंबर सिक्स की ग्रैंड लीग की। तो यहाँ पर जो मैंने कैप्टन वो इस कैप्टन से रखा है, वो ऑलराउंडर में ही आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर कैप्टन एक है और यहाँ पर वो इस कैप्टन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। ये नंबर तीन की यहाँ पर तीन ऑलराउंडर यहाँ पर हो चुकी है। चार आपको बॉलिंग सेक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर तीन आपको बैटिंग ऑर्डर, एक यहाँ पर आपको विकेट कीपर। तो फाइनली नंबर सिक्स की ग्रैंड लीग टीम हमारी ये रहने वाली है। तो छः ग्रैंड लीग टीम हमारी बैक टू बैक हो चुकी है और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को जरूर लाइक करें। तो आज के मैच में कौन सी टीम विन करेगी फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। तो यहाँ पर अब हम बात करते हैं स्मॉल लीग टीम की, जो ऑल फैंटेसी ऐप के लिए आप लगा सकते हो। वैसे मैं आपको टीम तो प्रोवाइड करता रहता हूँ telegram channel पर, लेकिन ये कॉम्बिनेशन भी आपको अलग लेवल का यहाँ पर बताने वाला हूँ स्मॉल लीग टीम में। तो सबसे पहले विकेट कीपर की बात कर लेते हैं। विकेट कीपर यहाँ पर मैं एक ही विकेट कीपर चूज करूँगा जो सुल्ताना के पास रहेगी। बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ एस बीट्स और यहाँ पर तीन, यहाँ पर मैं बैटिंग ऑर्डर के साथ जाने वाला हूँ। ऑलराउंडर की बात करूँ, ऑलराउंडर आप यहाँ पर जो लगा सकते हो चार ऑलराउंडर कम से कम आप ले सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं तीन रखने वाला हूँ क्योंकि बॉलिंग सेक्शन मुझे लगता है बॉलिंग सेक्शन का दबदबा यहाँ पर रहने वाला है। तो यहाँ पर मैं बॉलिंग सेक्शन उठा लेता हूँ चार, ठीक है। कैप्टन की बात करूँ, कैप्टन यहाँ पर आप इस, इस प्रकार से लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर क्योंकि जो ये प्लेयर रहने वाली है लिया, यहाँ पर स्पिनर मीडियम फास्ट बॉलर है और यहाँ पर एक हैर की बात करूँ ये यहाँ पर स्पिनर है, तो आप यहाँ पर रिवर्स कर सकते हो कैप्टन वॉइस कैप्टन से, क्योंकि स्पिनर पिच है तो यहाँ पर ये परफॉर्मेंस कर सकती है। और यहाँ पर अगली प्लेयर की बात करूँ डिवाइनी की, तो यहाँ पर इसको आप ड्रॉप भी कर सकते हो या पिक भी कर सकते हो। तो ये मेरी फाइनल स्मॉल लीग टीम रहने वाली है। तो छः ग्रैंड लीग टीम में और प्लस में एक स्मॉल लीग टीम हमारी हो चुकी है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें। फाइनल टीम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।